मेरे रुपौली विधानसभा में जो लीड किया जदयू, तो इसमें सभी महिला को लगा कि हमारे जो विधायक है बीमा भारती उसी का छाप है, तीर छाप।
अच्छा।
हाँ, इसलिए जो है कि सभी महिला जो है कि तीर में दिया, वो हमको दिया वोट।
रुपौली विधानसभा में खासकर दस ग्यारह हज़ार ही वोट आए आपको, ग्यारह हज़ार लगभग।
तो इसीलिए तो कह रहे हैं ना कि मेरा ही वोट उधर चला गया एकदम।
तो तो अब अब क्या बदलेगा? अब क्या आप लोगों को समझा पाएंगे कि आपने छोड़ दिया है, अब राजद से आ रही हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपके हिसाब से क्या हुआ है गोपाल यादव का हत्याकांड में आपके हिसाब से क्या हुआ?
और ना जिसका देखिए जिसका तो वही जो है कि जो गोपाल जी का, जदुका जी का जो हत्या हुआ था जिस दिन, उस दिन मेरा हस्बैंड यहाँ थे और जिस अवस्था में थे उसी में जाना तो दौड़ते हुए गया।
जी। हम्म।
सरकार जो है कि डर चुकी कि अवधेश मंडल बाहर में रहेंगे, उसका बच्चा बाहर में रहेंगे तो हम लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे।
अच्छा। आप कांग्रेस का झंडा लगाकर भी घूम रही हैं, जाहिर सी बात है गठबंधन है, लेकिन जो यहाँ से सांसद जीते निर्दलीय पप्पू यादव, उन्होंने कांग्रेस को समर्थन दे दिया है, लेकिन वो आपको समर्थन नहीं देना चाह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
वो कह रहे हैं कि सीपीआई यहाँ से लड़ रहा था, उन्हीं को लड़ना था। इस पर क्या कहेंगी? इसको लेकर कांग्रेस के लोगों से बात चल रही है आप लोगों की? तो आप क्योंकि लगातार चौबीस साल विधायक रही हैं यहाँ की, अब तक कई घाट है, जैसे कि काप पंचायत में आप देख लीजिए, बलिया घाट, शेखपुरा घाट और कई जगह है जहाँ पुल अभी तक नहीं बना है।
हम्म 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 हम्म
क्या लगता है आपकी तरफ से क्या प्रयास हुआ, क्यों नहीं बना? रेफरल अस्पताल रुपौली में तो बन गया है, लेकिन लोग बताते हैं डॉक्टरों की अभी वहाँ कमी है।
हम्म। हाँ, डॉक्टरों की कमी है। हम आवाज़ उठाए थे, विधानसभा में क्वेश्चन भी किए थे कि हमारे भवानीपुर मार्केट ऐसा जगह है कि जहाँ की पूरा पानी भर जाता है, निकास नहीं है निकालने का। तो आश्वासन तो दिया है कि वहाँ पर जो है कि बनेगा। उनका कहना था कि अनुमंडल में पहले डिग्री कॉलेज बनेगा, इसके बाद कोई प्रखंड में बनेगा। तो यहाँ पर अनुमंडल में धमदाहा में डिग्री कॉलेज हो गया है, इसी कारण से जो है कि प्रखंड बाय प्रखंड जो बनना है वो अभी तय नहीं हुआ है।
वो कहते हैं कि उनकी पत्नी को आपने मुखिया का चुनाव भी हरवाया ताकि वो आगे नहीं लड़ पाए।
नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। जनता अब ये लोकसभा में हम हार गए तो क्या कहेंगे कि ये हमको फलना हरा दिया।
इन दिनों रुपौली में उपचुनाव चल रहा है। पूर्णिया जिले के रुपौली विधानसभा में उपचुनाव हो रहा है और हमारे साथ यहाँ की पूर्व विधायक जो दो हज़ार से ही जीत रही हैं, लगातार ही आप कह सकते हैं कि एक चुनाव जो फरवरी दो हज़ार पाँच वाला हुआ था उसमें हारी थी। पहला चुनाव निर्दलीय जीती, उसके बाद राजद से जीती, फिर दो हज़ार दस से जदयू से जीत रही थी, तीन चुनाव जदयू से जीती। फिलहाल ये चुनाव क्योंकि लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए इन्होंने जदयू से इस्तीफा दिया, विधायकी छोड़ा और लोकसभा चुनाव पूर्णिया लोकसभा से लड़ी और इस वजह से रुपौली में इनके विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव हो रहा है और राजद के टिकट पर रुपौली विधानसभा के उपचुनाव लड़ रही हैं। बीमा जी, थोड़ा सा पहले बैकग्राउंड जानना चाहेंगे कि कैसे आप राजनीति में आई। दो हज़ार में पहला चुनाव आप लड़ी, निर्दलीय यहाँ से जीती भी, तो कैसे क्या रहा, किन परिस्थितियों में आप राजनीति में आई?
देखिए, हमारे जो <clears throat> पति हैं आदरणीय जो अवधेश मंडल जी, और उनका जो है सामाजिक कार्य जो है कि आ, सब जगह जा कर के करते थे, समाज से मिलते थे, समाज के काम करते थे। और हम लोग 2000 से निर्दलीय मन बनाए कि नहीं निर्दलीय लड़ना चाहिए चुनाव, तो हमारे पति ने हमको खड़ा किया और चुनाव हम 2000 में जीते और बहुत अच्छा मत से जीते थे। और इसके बाद फिर से लगातार जो है कि यहाँ से रुपौली के जनता ने जो हमारे भगवान स्वरूप है और उनका हर समय मुझे स्नेह प्यार मिलता रहा है।
लोकसभा चुनाव में क्या कुछ हुआ? क्या आप तैयार थीं चढ़ने लड़ने के लिए चुनाव, या अचानक से सब कुछ हो गया? आपको क्या तैयारी का समय नहीं मिला? क्यों इतनी बुरी हार हुई?
देखिए, चुनाव जो है ना, एमपी का जो चुनाव था उसमें जो है कि सही बात है कि कम समय हमको मिला। आ, कोई जो है कि वर्तमान में दस साल से यहाँ पर सांसद थे, आ, अपना घूम रहे थे, काम कर रहे थे। कोई एक साल से डेढ़ साल से घूम रहे थे क्षेत्र में, अचानक उतरे और जो है कि दूसरे दल से आकर के RJD में हम आए तो सिंबल का भी लोग का जो है ना समझ में नहीं आया। और कितना जो है कि हमारे विधानसभा का बात करते हैं, मेरे रुपौली विधानसभा में जो लीड किया जदयू, तो इसमें सभी महिला को लगा कि हमारे जो विधायक है बीमा भारती उसी का छाप है, तीर छाप।
हम्म, अच्छा।
हाँ, इसलिए जो है कि सभी महिला जो है कि तीर में दिया, वो हमको दिया वोट, नहीं कि कह करके कि नहीं हम मैडम को वोट दे रहे हैं।
हम्म,
उसको भी हम जितना हमने कि समय होना चाहिए कि जो हम अपने रुपौली में लोग को समझा पाते, महिला के बीच जा जा कर के उनको कहते कि नहीं तीर नहीं अब लालटेन हो गया मेरा छाप, ये हम नहीं जो है समय दे पाए उसके पास, इसलिए ऐसा हुआ।
हम्म,
तो लोग कहते हैं कि यहाँ से जदयू लीड कर गए, जदयू लीड नहीं किया है, जदयू का जो है कि मेरे नाम से वोट दिया उसको।
अच्छा, मतलब लोग समझ नहीं पाए कि बीमा भारती छोड़ चुकी हैं अब जदयू।
हाँ, समझ नहीं पाए कि हाँ छोड़ चुकी है।
अच्छा।
तो अचानक जो है कि ये विधानसभा तो आप देख ही रहे हैं कि लोकसभा में लंबा क्षेत्र रहता है, तो उसमें घूमना था और नेता का भी प्रोग्राम का उसको भी देखना था, सारा काम देखना था हम ही को। और बच्चा भी जेल में, पति भी जेल में, और उस टाइम में काफ़ी परेशानी भी हुआ, लोग को समझा नहीं पाए, जितना हमको जनसंपर्क करना चाहिए उतना नहीं कर पाए समय का अभाव में।
तो क्या राजद ने आपको पहले से नहीं बताया था कि पूर्णिया से आपको लड़ना है? जब जब सब कुछ हुआ, सरकार नहीं बनी।
नहीं, पहले से तो हाँ नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ था पहले तो, ऐसा चुनाव लड़ने का बात नहीं था, अचानक हुआ कि नहीं लड़ना है तो लड़े, और नेता का जो आदेश हुआ उसका हम पालन किए और मजबूती के साथ लड़े।
तो रुपौली
ऐसा नहीं कि हार, हार हो गया ये हो, लेकिन जितना ही समय मिला हम बहुत अच्छे से मेहनत किए और बहुत जगह जो है कि अपना हमारे जो कार्यकर्ता थे और मजबूती के साथ चुनाव लड़े। हमारे भाई जो है आदरणीय तेजस्वी यादव जी, वो भी समय दिए पूर्णिया में, काफ़ी अच्छा रहा और मजबूती से लड़े।
रुपौली विधानसभा में खासकर दस ग्यारह हज़ार ही वोट आए आपको, ग्यारह हज़ार लगभग।
तो इसीलिए तो कह रहे हैं ना कि मेरा ही वोट उधर चला गया एकदम।
तो तो अब अब क्या बदलेगा? अब क्या आप लोगों को समझा पाएंगे कि आपने छोड़ दिया है, आप राजद से आ रही हैं?
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ सब अब जो है कि जब से चुनाव जो हारने के बाद जो है कि लगातार क्षेत्र में महिला के बीच जा रहे हैं, हमारे कार्यकर्ता जा रहे हैं, घूम रहे हैं और सब जगह समझा रहे हैं कि अब तीर नहीं लालटेन हो गया। तो उस टाइम में लोग को समझाते भी थे तो कहता था कि ना झूठ बोले, झूठ बोलते हैं आप लोग ना, वही छाप है, महिला सब जो बोल रही थी।
अच्छा,
लेकिन अब इस बार जो है कि अच्छा से लोग समझ चुके हैं और काफ़ी जो है कि हम लोग का मेहनत शुरू हो गया है। हाँ, और फिर हाँ, फिर जो है ये इधर फिर चुनाव का घोषणा हुआ, आप देखे होंगे कि पटना में फोर्स जा कर के रेड किया, परेशान कर रहा है।
आप कांग्रेस का जी।
राजनीति के तहत जो है कि फिर से केस में, मर्डर केस में हमारे बेटा को नाम दिया गया, मेरा पति का दिया है। जबकि बाज़ार में आप अभी भी आए हैं भवानीपुर में, आप मार्केट में जाके किसी से पूछ लीजिएगा, कोई भी व्यवसायी जितने भी हमारे जो मारवाड़ी है और हम लोग का जो है कि घरेलू संबंध के तरह हम लोग रहते हैं और यहाँ घर है मेरा, तो मार्केट में जितने भी सब आदमी हैं सबसे अच्छा संबंध है और किसी से हमारा बैर नहीं है। और ना जिसका देखिए जिसका
तो आपके हिसाब से क्या हुआ है गोपाल यादव का हत्याकांड में, आपके हिसाब से क्या हुआ?
तो वही जो है कि जो गोपाल जी का जदुका जी का जो हत्या हुआ था जिस दिन, उस दिन मेरा हस्बैंड यहाँ थे और जिस अवस्था में थे उसी में जाना तो दौड़ते हुए गया गया उसके वहाँ पर घर पर गया।
जी। हम्म।
इसके बाद मार्केट बाज़ार बंद किया, सब चीज़ किया, प्रशासन सबको बुलाया, आया सब ठो। और पोस्टमार्टम के बाद जो है कि फिर हम जा कर के वहाँ मिले, हमारे जो बेटा को जिसको फंसाया है वो भी साथ में थे, राजा को, राजा और हम दोनों गए देखने के लिए।
राजा कुमार।
वहाँ बॉडी को देखे, परिवार से मिले, सब चीज़ हुआ, बैठ के बात किए। दो हज़ार ये दो तारीख को घटना है और इधर जो राजनीति का सरगर्मी जो चालू हो गया कि ना अब उपचुनाव होने वाला है, अब इसके परिवार से चुनाव लड़ेगा, तो उसको सरकार जो है कि डर चुकी है कि अवधेश मंडल बाहर में रहेंगे, उसका बच्चा बाहर में रहेंगे, तो हम लोग चुनाव नहीं जीत पाएंगे।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, इस कारण से जो उसको फंसाया गया है। हम तो यहाँ के पुलिस प्रशासन हमारे जो बहुत अच्छे हैं, एसपी साहब भी और डीएसपी साहब भी, सभी से बात किए और हमको लगता है कि अच्छा जो है कि जांच होना चाहिए इस पर।
ऐसे ही ना किसी का अरेस्टिंग का नहीं होना चाहिए।
तो आप आप कह रहे हैं कि आपके बेट आपके बेटा राजा कुमार का इसमें कोई हाथ नहीं है।
और पुलिस चला गया, कोई हाथ नहीं, वो बच्चा है, उसको क्या, वो तो राजनीति के तहत जो है कि सरकार जो इधर उधर हो रहा था उसमें भी बिना मतलब का फंसा करके जेल भेजा।
तो अभी फिर पुलिस ने अरेस्ट कर लिया उनको।
हाँ, फिर जो है कि फिर जो है इधर जो है कि इलेक्शन का बात हुआ तो दोनों बाप बेटा को फंसा दिया कि डिस्टर्ब हो जाएगी, अभी डिस्टर्ब हो जाएगा, यही है।
अभी कहाँ हैं वो लोग? अभी जेल में है दोनों?
हाँ, लेकिन जांच का प्रक्रिया होना चाहिए ना, जांच होना चाहिए इसका।
अच्छा।
जो हम तो सभी से ही आग्रह करेंगे कि जांच होना चाहिए। जब भी केस होता है किसी पर तो पहले जांच होना चाहिए, इसके बाद जो है हाँ दोषी होगा तो हमारा बेटा रहे, चाहे हमारा पति रहे, चाहे हमारे कार्यकर्ता रहे, चाहे कोई भी रहे, उसको सजा होना चाहिए।
हम्म।
हाँ, दोषी होगा तब।
तो पटना में जो रेड पड़ा आपके घर पे, उसके बाद गिरफ्तारी हुई किसी की?
हम्म। नहीं, रेड पड़ा, हाँ रेड नहीं, अब नहीं, रेस्ट नहीं हुआ।
सिर्फ रेड पड़ा, पूछताछ हुआ? अच्छा, उसके बाद किसी को अरेस्ट नहीं किया गया। तो अभी आपके बेटे और आपके पति कैंपेनिंग कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं चुनाव का?
हाँ बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, सब लोग कर रहे हैं, हम लोग सब साथ में कर रहे हैं, सब चीज़ हो रहा है। ऐसा नहीं कि हम कह रहे हैं कि हम तो बार बार यही कह रहे हैं, आपके चैनल के माध्यम से कह रहे हैं कि जिस तरह से निर्दोष को फंसाया जा रहा है, जो हत्या किया है उसका कोई अते पता नहीं है, और जो नहीं किया उसको फंसाया जा रहा है।
हम्म।
घर वाला तो लिख के नहीं दिया है कि हाँ अवधेश मंडल उसका बेटा जो ऐसा किया है। ऐसा तो नहीं है कि मेरा बेटा इतना क्रिमिनल हो गया, बड़का डाउन हो गया जो सुपारी भी लेने लगा है, जबकि हर समय मेरे साथ रहता है वो।
अच्छा, तो आप कह रहे हैं आपका बेटा बिल्कुल निर्दोष है।
तो जो विरोधी है उसको जो है कि हजम नहीं हुआ, इस तरह से जो परेशान कर रहा है।
हम्म।
रुपौली की जनता समझ रही है कि किस तरह से हमारे विधायक और हमारे परिवार को फंसाया जा रहा है, जनता समझ चुकी है। ऐसा नहीं है कि रुपौली की जनता नहीं समझ रहे हैं। किस तरह से एक महिला को परेशान किया जा रहा है, एक एक जो है कि पूर्व विधायक के पति बच्चा को फंसाया जा रहा है, तो हम लोग सब जान रहे हैं कि कहाँ से जो है कि हो रहा है।
आप कांग्रेस का झंडा लगाकर भी घूम रही हैं, जाहिर सी बात है गठबंधन है, लेकिन जो यहाँ से सांसद जीते निर्दलीय पप्पू यादव, उन्होंने कांग्रेस को समर्थन दे दिया है, लेकिन वो आपको समर्थन नहीं देना चाह रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म।
वो कह रहे हैं कि सीपीआई यहाँ से लड़ रहा था, उन्हीं को लड़ना था। इस पर क्या कहेंगी? इसको लेकर कांग्रेस के लोगों से बात चल रही है आप लोगों की?
देखिए, हमारे जो है कि गठबंधन के जो जितने भी दल है सभी लोग साथ हैं, और कांग्रेस का भी साथ है, कम्युनिस्ट का साथ है, सभी दल का जो है सबका हमको स्नेह प्यार है।
हम्म।
और जो वर्तमान में अभी जो पूर्णिया का सांसद है और जिस तरह से वो बोल रहे हैं कि एक अपराधी के परिवार के सदस्य को जो है कि नहीं मदद मिलना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और जो है कांग्रेस यहाँ लड़ना चाहिए, तो यह पार्टी का निर्णय होता है, किसको लड़ाना है किसको नहीं लड़ाना है, वो तो जो तय करते हैं महागठबंधन के साथी, वो तय करके कैंडिडेट को उम्मीदवार को उतारते हैं।
हम्म। हम्म।
हम तो चाहेंगे कि उनका भी ये जो है कि हमको स्नेह प्यार मिले। राजनी राजनीति में तो राजनीति में देखिए कोई भी चुनाव लड़ता है, विधानसभा का हो चाहे लोकसभा को हो, पार्टी से लड़ाता है तो चुनाव लड़ते हैं।
चुनाव के बाद चुनाव के बाद उनसे बात हुई? हम्म। चुनाव लोकसभा चुनाव के बाद उनसे बात हुई, परिणाम के बाद या चुनाव उपचुनाव घोषित होने के बाद?
बिल्कुल बात क्यों नहीं करेंगे, करेंगे बात। अभी तो हम आए हैं, अभी कल नॉमिनेशन दिए हैं और अभी इसी में लगे हुए हैं।
क्षेत्र के विकास की अगर थोड़ा बात करें, आप 24 साल लगातार विधायक रही, लेकिन
और उनका जो एमपी साहब जो ऐसे बोल रहे हैं कि तो उनसे भी हम आग्रह करेंगे कि आपको राहुल जी का बात करते हैं कि राहुल जी का हाथों को मजबूत करें और ऐसे जहाँ वो करेंगे तो फिर जो है कि आपका राहुल जी का हाथ कैसे मजबूत होगा।
हम्म, हम्म, गठबंधन में दरार आ जाएगा।
महागठबंधन का मजबूती के बात करते हैं तो इस तरह से करिएगा तो फिर आपका जो है कि कैसे मजबूत होगा। मजबूत तो करना पड़ेगा। फिर 2025 में चुनाव है, एक डेढ़ साल के बाद फिर चुनाव होगा, तो उसमें भी तो अच्छा भूमिका निभाना पड़ेगा, तभी महागठबंधन का सरकार बनेगी, बिहार में काम होगा मजबूती के साथ।
हम्म,
बिहार में जो हमारे नेता का जो सोच है कि जो बेरोजगारी है, महंगाई है, उसको ख़त्म करें। अभी कितना महंगाई हो गया है, कितना बेरोजगार है। जो हमारे नेता है आदरणीय जो भाई है तेजस्वी यादव जी, जो सत्रह साल में जो काम नहीं हुआ था, जो हमारे भाई जो है कि सत्रह महीना में सभी युवा को नौकरी देने का काम किया है। तो अनेकों उनका सपना है कि हम बिहार के लिए कुछ करें। और इस बार भी आप देखें कि केंद्र में भी जो जितने भी बिहार का जो मंत्रालय दिया गया है जदयू के तरफ से, जो चिराग पासवान को, तो ऐसा कोई ऐसा विभाग ही नहीं दिया है जो कि बिहार के लिए काम करे।
हम्म,
एक झुनझुना के तरह थमा दिया है बिहार में, ऐसा कुछ नहीं दिया कि बिहार में विशेष पैकेज की बात होना चाहिए और विशेष राज्य की दर्जा की बात होना चाहिए, ना कि मंत्रालय की बात होना चाहिए। सबसे पहले तो <clears throat> Bihar के बारे में सोचना चाहिए। हमारे जो यहाँ के बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं, आ, उनको बात करना चाहिए, बिहार का की विशेष राज्य का दर्जा देना चाहिए, जो विशेष विशेष पैकेज मिलना चाहिए, जो हमारे जनता जो परेशान है बिहार का, उस पर जितने भी हमारे बिहार के नेता हैं उनको बात करना चाहिए प्रधानमंत्री जी से।
हम्म। क्योंकि ये उपचुनाव है तो काफ़ी विधानसभा क्षेत्र के मुद्दों पर ज़्यादा बात होगी। तो आप क्योंकि लगातार 24 साल विधायक रही हैं यहाँ की, अब तक कई घाट है, जैसे कि काप पंचायत में आप देख लीजिए, बलिया घाट, शेखपुरा घाट और कई जगह है जहाँ पुल अभी तक नहीं बना है।
हम्म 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 हम्म।
क्या लगता है आपकी तरफ से क्या प्रयास हुआ, क्यों नहीं बन पाया?
हाँ बिल्कुल, वो जो है कि सब प्रक्रिया में है। हमारे यहाँ जो है कि आप देख लीजिए कि पुल पहले जब जीते थे तो यहाँ पर उतना काम नहीं था, कुछ भी नहीं था।
और जीतने के बाद हमने यहाँ बहुत विकास किए हैं, सड़कें बनाई, पुल बनाए, जो कि आपको वर्तमान में आपको देखने के लिए मिलेगा। खरकट्टा में हम जो पुल बनाए हैं, वहाँ पर रहीपुरा में पुल बना है, इसके बाद पर पकड़िया घाट में पुल बनाए हैं, आपका फुट घाट में हमने पुल बना दिया है। ऐसे ऐसे हज़ारों पुल बना है, डुमरी में पुल बना है। शेखपुरा का बात कर रहे हैं तो शेखपुरा का भी जो डीपीआर है वो बन करके जो है कि विभाग में चला गया है, वो भी बनेगा।
हम्म। अच्छा, मतलब बन जाएगा वो। हम्म।
कांप घाट का भी डीपीआर बन के चला गया है, वो टेंडर के प्रक्रिया में है।
काट घर में कहा कुछ निजी ज़मीन का मामला है तो वो वो हो गया ख़त्म।
हाँ, वहाँ पर वही इसी मामला में फंसा हुआ है।
हम्म।
हमने वहाँ ग्रामीण से भी मिले थे तो सबको बोले कि एक स्टाम्प ले लीजिए एक हज़ार वाला, उस पर सबने साइन कर दीजिए।
हम्म। हम्म।
साइन कर दीजिएगा तो विवाद नहीं होगा, क्योंकि पुल बनने के बाद सड़क भी चाहिए उसमें, तो निजी ज़मीन में तो कोई बनाने ही दे नहीं देगा।
हम्म।
तो इसलिए हमके सब समाज मिल करके एक स्टाम्प पेपर पर साइन करके सबको दे दीजिए, वहाँ पर पुल बनेंगे।
हम्म।
हमारा सारा चीज़ हुआ है वहाँ पर, कांप का सब कुछ हो गया है, खाली ज़मीन के विवाद के चलते अभी नहीं बना है।
अच्छा।
और इस बार जो है कि फिर डुमरी का पुल हो गया है, जो बड़ी नदी है, उसका भी हमने जो है कि हो गया है सब कुछ, और वो भी पुल बनेंगे जो सबसे बड़ी नदी है।
हम्म। हम्म।
घोसई घाट है जो बहुत बहुत लोग मांग कर रहे थे बरहरा कोठी का, घोसई घाट का हो गया है, वहाँ भी पुल बनना है, वो भी टेंडर के प्रक्रिया में है।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरह से कई दर्जनों हमने काम किया है। गैदुहा में पुल बनाना है, उसका भी डीपीआर गया है। तो धीरे धीरे हमने बहुत काम किया है यहाँ पर, चाहे वह स्वास्थ्य का बात हो, चाहे बिजली का हो, चाहे सड़कें का हो, हमने लग करके सभी विभाग के मंत्री से मिल करके विभाग में जा करके अपने से सचिवालय में, और हम अपने विधानसभा के लिए हर समय लगनशील रहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे रुपौली में विकास हो।
स्वास्थ्य के स्वास्थ्य की आपने बात की, रेफरल अस्पताल रुपौली में तो बन गया है, लेकिन लोग बताते हैं डॉक्टरों की अब भी वहाँ कमी है।
हाँ, डॉक्टरों की कमी है, हम आवाज़ उठाए थे, विधानसभा में क्वेश्चन भी किए थे और फिर विभाग को भी लिख के दिए कि रुपौली में डॉक्टर का कमी है, भवानीपुर में कमी है।
हम्म।
हमारे जो कि छोटे छोटे जो और सब जगह जो गांव में जो पंचायत में जो हॉस्पिटल है वहाँ भी एक महिला डॉक्टर का ज़रूरत है, नहीं थे, तो उसमें भी लिख कर के दिए, क्वेश्चन भी किए, सब चीज़ किए हैं।
हम्म।
तो हम लोग लगे हुए हैं सब पर।
भवानीपुर बाज़ार, रुपौली बाज़ार में जल जमाव, बारिश शुरू हुई, अब जल जमाव शुरू हो जाएगा, तो इसका क्यों नहीं निदान अब तक हुआ है?
आ, इसका भी जो है कि बाज़ार का जो यहाँ पर वो बहुत बड़ा नाला बनेगा, इसके ऊपर पर जो है सड़क बनना है।
हम्म।
तो इसमें भी हम जो है कि उस टाइम में तेजस्वी यादव जी थे नगर निगम में, तो मंत्री थे, तो उसी के पास विभाग था, तो हम उस टाइम में लिख के भी दिए हैं कि यहाँ पर जो है कि बनना चाहिए, तो उन्होंने आश्वासन भी दिया था।
हम्म। हम्म।
अब तो दल में आ गए हैं और विभाग से भी मिल कर के हमने सचिवालय में भी प्रधान सचिव से मिले थे कि हमारे भवानीपुर मार्केट ऐसा जगह है कि जहाँ की पूरा पानी भर जाता है, निकास नहीं है निकालने का, तो आश्वासन तो दिया है कि वहाँ पर जो है कि बनेगा।
हम्म।
इसके बाद इधर व्यस्त हो गए तो हम सचिवालय भी नहीं गए मिलने और जो है कि जो विभाग का मंत्री है उनसे भी भेंट नहीं हुआ है। अभी तो भा ये चुनाव के दरमियान में इधर भगा भगी रह गया, इसलिए सब पर हम लोग काम कर रहे हैं।
डिग्री कॉलेज की मांग है आपके इलाके में बहुत समय से।
हाँ हाँ डिग्री कॉलेज का बात आप कहें, ये बात जो है कि पूरे विधानसभा में मांग है। तो हमने माननीय मुख्यमंत्री जी से बात किए थे, कई बार बात किए थे और कई कार्यक्रम में भी हमने भाषण में भी उनसे आग्रह किए थे, लेकिन उन्हों उनका कहना था कि अनुमंडल में पहले डिग्री कॉलेज बनेगा, इसके बाद कोई प्रखंड में बनेगा। तो यहाँ पर अनुमंडल में धमदाहा में डिग्री कॉलेज हो गया है, इसी कारण से जो है कि प्रखंड बाय प्रखंड जो बनना है वो अभी तय नहीं हुआ है, इसलिए नहीं बना है। लेकिन मेरा तो भरपूर प्रयास है कि डिग्री कॉलेज यहाँ बनना चाहिए, ताकि हमारे बच्ची बच्चियाँ जो है कि जो बाहर जाते हैं उसको परेशानी तो होती है, सब लोग बोलते हैं, लेकिन मेरा प्रयास तो है कि यहाँ बने। कोई भी ऐसा विधायक नहीं है, चाहे सांसद नहीं है, जो प्रतिनिधि है, छोटा से लेके बड़ा तक प्रतिनिधि चाहते हैं कि हमारे क्षेत्र में विकास हो और ज़्यादा से ज़्यादा विकास हो। तो हम लोग भी चाहते हैं कि बने, कोई ऐसा नहीं चाहेगा कि नहीं बने। क्वेश्चन भी हमने किया है विधानसभा में।
नहीं, लेकिन आपका ये अच्छा रहा कि ज़्यादातर आप सरकार में ही रही, मतलब 2000 में जब थी तो आपने राजद को समर्थन दे दिया, सरकार में रही, फिर ज़्यादातर एनडीए की सरकार में रही, फिर भी नहीं होना, लोग पूछते हैं कि जब ज़्यादा जी।
नहीं तो वही तो बात बोले कि ये डिग्री कॉलेज का वही बार बार सवाल आ रहा है कि नहीं पहले अनुमंडल में बनेगा, इसके बाद प्रखंड में बनेगा। हमने बार बार तो मांग करते आ रहे हैं कि डिग्री कॉलेज हमारे रुपौली में होना चाहिए, होना चाहिए, बार बार हम आवाज़ उठा रहे हैं।
आपकी पुरानी पार्टी जदयू ने कलाधर मंडल जी को टिकट दिया है, पिछले बार निर्दलीय लड़े थे आपके खिलाफ, क्या कहना है इसके बारे में?
कहना क्या है, सब दल अपना अपना कैंडिडेट उतारते हैं, सब अपना मेहनत करते हैं, हम भी मेहनत करेंगे, वो अपना मेहनत करेंगे। और जनता जो है सर्वोपरि है, भगवान है मेरे लिए, और जनता का अदालत में हम भी जाएंगे, वो भी जाएंगे, सबको अधिकार है जाने का।
वो कहते हैं कि उनकी पत्नी को आपने मुखिया का चुनाव भी हरवाया ताकि वो आगे नहीं लड़ पाए।
नहीं नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। जनता अब ये लोकसभा में हम हार गए तो क्या कहेंगे कि ये हमको फलना हरा दिया, ऐसा नहीं होता। हार जीत जो है कि चुनाव जब लड़ते हैं तो हार जीत का डर लगेगा कि हम हार जाएंगे तो चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो ऐसा नहीं होता है। कोई किसी को नहीं हराता है।
आप जब से चुनाव लड़ रही हैं तब से शंकर सिंह भी चुनाव लड़ रहे हैं, 2000 से एक बार आपको हराया भी उन्होंने, फिर वो निर्दलीय आ रहे हैं, उनके बारे में क्या कहेंगे?
बिल्कुल कहे तो यह जो है कि सबका अधिकार है लड़ने का, कोई भी लड़ सकता है, इसमें किसी का रोक नहीं है। सबका अधिकार है लड़ने का, सब अधिकार है, जनता के बीच जाएंगे, जनता निर्णय करेंगे।
क्या लगता है इस बार जीत को लेकर आप आश्वस्त हैं, कितना बड़ा मार्जिन मिल सकता है?
बिल्कुल, जनता के बीच जा रहे हैं और जाते रहते हैं। रुपौली मेरा घर है, सब कुछ है, यहाँ पर तो घूमते रहते हैं, सबसे मिलते रहते हैं और जनता से पूरा स्नेह प्यार हमको देते आ रहा है, तो इस बार भी देंगे, ऐसा नहीं कि इस बार नहीं देंगे, देंगे एकदम। हमारे जनता जो महान है, सब लोग देने के लिए तैयार हैं।
आखिरी सवाल है, बीच में एक कन्फ्यूज़न भी आया कि शायद आपके पति लड़ेंगे या फिर वो इंडिपेंडेंट लड़ेंगे, फिर आप राजद से लड़ रही, तो क्या कुछ हो रहा था? क्या कुछ तालमेल नहीं बैठ पा रहा था पार्टी से, या पार्टी टिकट नहीं देना चाह रहे थे या आप नहीं लड़ना चाह रहे थे?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था, उन्हीं को लड़ना था, उन्हीं को लड़ना था, हमारे वही लड़ते, लेकिन साजिश के तहत जो है, राजनीति के तहत हमारे पति को फंसाया गया कि ताकि वह चुनाव नहीं लड़ पाए।
अच्छा, वही लड़ते वही लड़ते हाँ। अच्छा।
मेरा एकदम बिल्कुल, क्यों नहीं लड़ेंगे, परिवार का है तो लड़ना ही था।
अच्छा, अगर ये सब नहीं होता तो वही लड़ते। हम्म, हम्म, तो मतलब जो ये नया हत्याकांड में नाम आया, इस वजह से अब आप लड़ रहे हैं लड़ रहे हैं।
इस वजह से जो है कि परेशान किया जा रहा है ना कि जो है कि अवधेश मंडल को लोग जो इतना चाहते हैं, उसका जो इतना चाहने वाले हैं क्षेत्र में, उससे घबरा गई कि इसको ऐसा कर दो, साइड कर दो केस में नाम दे करके, ताकि वो चुनाव नहीं लड़ पाए। तो ऐसा थोड़ा है कि बीमा भारती जो है कि डर जाएगी या चाहे मर जाएगी, चाहे धरती तर में दफन हो जाएगी।
ठीक है, बहुत बहुत।
हम सब दिन आवाज़ उठाते आ रहे हैं, आवाज़ उठाते रहेंगे और मजबूती के साथ चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे भी।